Hello Students, मैं हूं आपका Akshay Sir. आज हम देखेंगे JEE 2017 का एक physics का क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है ये आपका centre of mass momentum collision वाले टॉपिक का क्वेश्चन है। स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन को समझ लेते हैं पहले। Okay, a block of mass capital M has a circular cut with a frictionless surface as shown. ठीक है, यहां पर इस वाले फिगर की बात हो रही है। फिगर को आप ध्यान से देखोगे तो ये आपका मास है कैपिटल एम वाला, इस पे एक सर्कुलर कट दिया हुआ है जिसका रेडियस है आर। ओके, और ये जो है ये frictionless है। ठीक है, the block rest on a horizontal frictionless surface of a fixed table. तो यहां पर जो टेबल दिया हुआ है इस टेबल पे अपना ब्लॉक रखा हुआ है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये frictionless दिया हुआ है। ओके, और सिंस ये frictionless है तो इतना आपको याद रखना है कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आपका फोर्स जीरो होने वाला है। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट और यूजफुल इंफॉर्मेशन है, कैसे यूज होगी बता दूंगा आपको आगे क्वेश्चन में। Okay, initially the right edge of the block is at x equal to zero in a coordinate system fixed to the table. ठीक है, यहां पर आपका टेबल जो है वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है। टेबल बोल दो, ग्राउंड बोल दो, बिकॉज यहां पर आ, आपका सिंस जिसे भी, जिसे भी ब्लॉक का अगर मास दे दिया जाए तो उसे मूविंग हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। ओके, तो यहां पर जो बड़ा ब्लॉक है कैपिटल एम वाला और छोटा पॉइंट पार्टिकल स्मॉल एम वाला, दोनों मूविंग है। ओके, तो यहां पर जो आपको फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेना है वो ग्राउंड का लेना है या फिर टेबल का लेना है। ओके, ठीक है। A point mass small m is released from surface at the topmost point of the path as shown and it slides down. तो यहां पर आपका जो स्मॉल m दिया हुआ है, ओके, ये at t is equal to zero हमने रिलीज कर दिया है। तो जो सर्कुलर पाथ दिया हुआ है, कार्व कर दिया है कैपिटल M पे, उस सर्कुलर पाथ पे ये मूव करने वाला है। ओके, ठीक है। Topmost point of the path as shown and it slides down. When the mass loses contact with the block, its position is small x and its velocity is v. Okay, ठीक है। तो यहां पर क्या होने वाला है ना, आपका जो स्मॉल m है वो यहां से रिलीज होके वो स्लाइड करेगा इस सर्कुलर आर्क पे। ओके, तो जाहिर सी बात है जब वो यहां पर आएगा तो रिलीज हो जाएगा। ओके, ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपका जो स्मॉल एम है उसका मोशन कहीं ना कहीं राइट की तरफ होने वाला है और इसी के कारण आपका जो बड़ा वाला ब्लॉक है कैपिटल एम उसका मोशन लेफ्ट की तरफ होने वाला है। ओके, तो आप एक बार ध्यान से पढ़ोगे, when the mass loses contact with the block its position is x and velocity is v. Okay, ये इंफॉर्मेशन दी हुई है। At that instance which of the following options is are correct. Okay, अभी ये जो है आपका मल्टीपल सिलेक्ट वाला कैटेगरी है, इसमें आपके दो या मतलब एक दो कितने भी ऑप्शन इसमें आपके करेक्ट हो सकते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है।
ठीक है, चलो अभी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इसका थोड़ा फंडा समझ लेंगे एग्जैक्टली होगा क्या। सबसे पहली बात तो दिया हुआ है कि आपका जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है, हॉरिजॉन्टल सरफेस जीरो दिया हुआ है। ओके, और सिंस आपका हॉरिजॉन्टल सरफेस, अ, का जो फ्रिक्शन है वो जीरो दिया हुआ है, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी फोर्स नहीं लगेगा, इसका क्या मतलब होता है कि आपका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में centre of mass कंजर्व रहने वाला है। इनिशियल velocity जीरो है तो anyways net centre of mass की velocity तो चेंज नहीं होगी, तो पोजीशन भी चेंज नहीं होगा। इनिशियली जीरो तो velocity जीरो ही रहेगी। ओके, तो ये जो सिस्टम का जो centre of mass है इनिशियली फाइनली भी उतना ही रहने वाला है। तो ये हम लोग इंफॉर्मेशन, ये वाला फंडा हम यूज करेंगे, इससे हमें पोजीशन मिल जाएगा। ठीक है, दोनों के centre of mass का या फिर दोनों का पोजीशन हमें मिल जाएगा। ओके, उसके बाद यहाँ पर वेलोसिटीज के बारे में भी कमेंट किया हुआ है। तो वेलोसिटीज इवैल्यूएट करने के लिए आपको कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम वाला अप्लाई करना पड़ेगा। अभी एग्जैक्टली ये फंडे आप अप्लाई कैसे करेंगे ये हम स्टार्ट करेंगे। ओके, चलो, तो सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था कि यहां पर मैंने फिगर फिर से बना दिए आपके रेफरेंस के लिए। ठीक है, ये आपका इनिशियल, अ, सिस्टम है। ओके, आप देख सकते हो यहाँ पर आपका मास जो है वो ऑलरेडी टॉप पर है। तो इनिशियली आपका जो centre of mass का पोजीशन है वो हमें निकालना पड़ेगा। मैं अज्यूम करूंगा कि ये जो भी आपका बड़ा सा पार्टिकल है या फिर बड़ा सा जो ब्लॉक है उसका centre of mass यहाँ कहीं, यही कहीं पर तो आता है, ये जो मैंने यहाँ पर दिया हुआ है, और उसका इस ब्लॉक के ये वाले एंड से कुछ एल डिस्टेंस है। ओके, डोंट वरी, मैं कोई नया वेरिएबल इंट्रोड्यूस नहीं कर रहा हूं, ये एनीवेज कटने वाला आगे, तो don't worry about it. Okay, ये बस मैं हमारे रेफरेंस के लिए लिख रहा हूं। तो आपका जो ब्लॉक है कैपिटल एम वाला, ठीक है, उसका centre of mass उसके राइट मोस्ट एज से एक्स एल डिस्टेंस पर है। ठीक है, चलो अभी हमें ये जो नेट सिस्टम है capital M plus small M, इनका हमें centre of mass इवेल्युएट करना है। ओके, तो यहां पर मैं लिखूंगा C O M, centre of mass initial, ये कितना होने वाला है? अ, आपका ये पॉइंट रेफरेंस पॉइंट है, ध्यान रखना। ठीक है, यहां पर x equal to zero mark भी किया हुआ है, ये क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। ठीक है, चलेगा। तो इनिशियल centre of mass इसका कैपिटल एम इंटू इसका centre of mass कितना लूंगा मैं, minus L, because left direction में है। ठीक है, यहां पर मैंने co-ordinate सिस्टम भी दिया हुआ है, तो लेफ्ट डायरेक्शन आपका नेगेटिव हो जाएगा, राइट डायरेक्शन आपका पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये ध्यान रखना है हमें। ठीक है, फिर प्लस एम टाइम्स इसका पोजीशन क्या है, अगर मैं इसका पोजीशन देखूं तो ये हॉरिजॉन्टल एक्स से आपका एक्स इक्वल टू जीरो से आपका माइनस आर पर है, तो यहां पर आएगा minus R the whole divided by capital M plus small M. Okay, तो ये हो गया आपका initial position of centre of mass. ठीक है, आपका जो centre of mass है उसका फाइनल पोजीशन क्या होगा ना, what do I mean by final position. Suppose मैं अज्यूम करूंगा कि आपका पूरा का पूरा सिस्टम लेफ्टवर्ड, कुछ लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो गया है, तो यहां पर मैं एक फिगर बना देता हूं, थोड़ी सी रफ फिगर बनाऊंगा सो that आपको आइडिया आ जाएगा कि मैं बाद में के इंस्टेंस की बात कर रहा हूं, तो बाद में के इंस्टेंस में it will look somewhat like this. Okay, ऐसा कुछ तो होगा।
ओके, थोड़ी सी मैंने रफ फिगर बनाई है, ये आपका कैपिटल एम है और आपका जो स्मॉल एम है वो यहाँ पर आ जाएगा। ओके, चलो, तो सपोज मैं ऐसा अज्यूम करूंगा कि ये जो है ये आपका कुछ लेट से, अम, पी डिस्टेंस पकड़ लो, पी डिस्टेंस आपका लेफ्ट में चला गया है। ये कौन सा चला गया, आपका जो कैपिटल एम वाला मास है, आपका जो कैपिटल एम वाला मास है वो कुछ पी डिस्टेंस लेफ्ट में चला गया है आपके फाइनल इंस्टेंस पे। ओके, ऑलरेडी उसका centre of mass के राइट एज से, अ, एल डिस्टेंस दूर है, तो अभी के टाइम उसका पोजीशन क्या हो जाएगा, कैपिटल एम टाइम्स, यहाँ पर मैं एल प्लस पी लिख देता हूँ लेकिन माइनस में लिखूंगा, okay, plus small M times. अभी ये आपका इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। आपका ये वाला जो एज है मैंने यहां पर बोला ये पी डिस्टेंस पे आ गया है और स्मॉल एम भी आपका फिर पी डिस्टेंस पे ही होगा, तो small M times minus P लिखना पड़ेगा मुझे, the whole divided by capital M plus small M. Okay, अभी मैंने आपको पहले ही बताया था कि सिंस यहाँ पर आपका centre of mass का पोजीशन कंजर्व्ड है, आपका centre of mass यहाँ पर हिलने नहीं वाला है, इनिशियली जिस पोजीशन पे था फाइनली उसी पोजीशन पे रहने वाला है, तो ये दोनों quantities initial centre of mass और फाइनल centre of mass ये दोनों सेम होने वाले हैं। इन दो क्वांटिटीज को इक्वेट करके मैं एक्चुअली में पी की वैल्यू निकालूंगा। ओके, चलो करके देख लेते हैं एक बार। एनीवेज अगर ये दोनों इक्वल होंगे तो सबसे पहले तो डिनोमिनेटर ही कटेगा भाई। ओके, पहले ही काट देता हूँ, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा minus capital M times L minus small M times capital R, ये आपका होने वाला है minus capital M times L minus capital M times P minus small M times P. Okay, यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, minus capital M L M L M L cancel out हो रहा है। ठीक है, मुझे इवेलुएट करना है पी, सबको माइनस से मल्टी, ये दोनों को ये साइड ले लेता हूँ, तो capital M plus small M times P, ये आपका हो जाएगा स्मॉल एम टाइम्स आर। तो यहाँ से आपका पी का वैल्यू कितना आ रहा है, आपके पी का वैल्यू आ रहा है small M capital R upon capital M plus small M. Okay, that means, uh, आपके फाइनल इंस्टेंस पे क्या होगा, आपका जो भी बड़ा ब्लॉक दिया हुआ है कैपिटल एम वाला वो पी डिस्टेंस लेफ्टवर्ड चला जाएगा। ओके, ऐसा कुछ दिया हुआ है क्या, the x component of displacement of centre of mass of the block is this, यही हमें एक्सप्रेशन आया है। अभी यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि उन्होंने डिस्प्लेसमेंट शब्द को यूज किया है, उन्होंने centre of mass के पोजीशन नहीं यूज किया है, because capital M का centre of mass next instance के मतलब फाइनल इंस्टेंस पे कहां पर है, पी प्लस एल लेफ्टवर्ड्स है। ओके, तो ये centre of mass तो नहीं है, लेकिन ऑफकोर्स जो centre of mass पी तो डिस्प्लेस हुआ है। ओके, और सिंस वो लोग डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो आपका बी ऑप्शन एक्चुअली में करेक्ट ऑप्शन है। Okay, the x component of displacement of centre of mass of block capital M. Okay, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलो, आ, ये तो करेक्ट है। उसके बाद the position of, uh, point mass is, ये दिया हुआ है। आपका जो point mass small एम है वो एक्चुअली पी डिस्टेंस पर ही है आपके एक्स इक्वल टू जीरो से, तो इसका जो पोजीशन होगा वो माइनस पी होगा, which is minus of this thing.
ओके, तो रूट टू टाइम्स तो नहीं है, तो आपका ऑप्शन सी तो वैसे भी गलत ऑप्शन है। तो यहां पर पोजीशन के बारे में तो हम लोगों ने कर दिया है, पोजीशन का तो टेंशन ही नहीं है। ओके, अभी हमें कमेंट करना है वेलोसिटीज के बारे में, हमें ब्लॉक का भी velocity निकालना है, हमें पॉइंट मास पॉइंट पार्टिकल का भी velocity इवैल्यूएट करना है। ठीक है, तो velocity हम लोग कैसे इवैल्यूएट करते हैं ऐसे सिचुएशंस में, हम अप्लाई करते हैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम और एनर्जी कंजर्वेशन। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम यहां पर अप्लाई करके दिखाऊंगा। ओके, इनिशियल मोमेंटम तो आपका जीरो है। ओके, यहां पर मैं लिखूंगा P initial is equal to zero. Okay, momentum को हम लोग पी से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, आपका फाइनल मोमेंटम कितना होगा? अभी आपको ध्यान रखने वाली बात है, यहां पर मैं जो भी velocity लिखूंगा ये with respect to ground frame होने वाली है। ओके, चलो, तो with respect to ground frame मैं अज्यूम करूंगा कि आपका जो कैपिटल एम है उसका velocity है we one left की तरफ और आपका जो स्मॉल एम है उसकी velocity है we to right की तरफ। ओके, तो आपका फाइनल मोमेंटम कितना होगा? Capital M times minus of V one, okay, plus small m times V two. Okay, direction यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। जब भी आप मोमेंटम हो या फिर centre of mass हो, इसके फंडे जब भी अप्लाई करो, डायरेक्शन बिकम्स क्रूशल। डायरेक्शन में प्लीज गलती मत करना। ठीक है, तो यहां पर मैंने फाइनल मोमेंटम का एक्सप्रेशन तो लिख दिया है। अभी सिंस हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी फोर्स नहीं है तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आपका मोमेंटम कंजर्व होने वाला है। ओके, तो इनिशियली मोमेंटम जीरो था तो फाइनली भी मोमेंटम जीरो होगा, तो ये वाली क्वांटिटी एक्चुअली में जीरो है। फॉर that reason मैं आपको बता सकता हूँ, यहां से हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि आपका capital M times V one is equal to small m times V two. अभी इसकी अच्छी बात यह है कि ये ऐसे टाइप के एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन एक्चुअली आपके टर्म्स एलिमिनेट होने में काम आते हैं। कैसे काम आते हैं आगे बताऊंगा। ठीक है, चलो एक इक्वेशन तो आ गया we one, यहाँ पर दो वेरिएबल्स है we one we to, तो एक तो आ गया, हमें और एक इक्वेशन चाहिए we one और we to की वैल्यू इवैल्यूएट करने के लिए। तो ये एक्सप्रेशन आने के बाद उसके बाद हम अप्लाई करेंगे आपका कंजर्वेशन ऑफ काइनेटिक एनर्जी वाला theorem. Okay, not kinetic energy, complete energy. Okay, तो यहां पर सबसे पहले तो ये इक्वेशन आ रहा है, दो वेरिएबल्स आपके we one we to, तो आपको दो इक्वेशन की जरूरत है, तो ये पहला इक्वेशन हमने अप्लाई कर दिया, अभी दूसरा इक्वेशन हम अप्लाई करेंगे। तो यहां पर आपका जो स्मॉल एम है वो नीचे जा रहा है, that means उसकी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है। That means वो जो भी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है वो इन दोनों के काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। ओके, तो loss in potential energy M G R है because उसने उसकी आर हाइट को लूज किया है, तो लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी यहां पर मैं लिखूंगा स्मॉल एम जी आर।
ये होगा आपका half into capital M into V one का square plus half into small m into V two का स्क्वायर। ये जो भी आपका लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी है वो इनके काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गया है। ओके, अभी यहाँ पर जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है इस एक्सप्रेशन में से हम लोग एक वेरिएबल एलिमिनेट करने की कोशिश करेंगे सो दैट दूसरे वेरिएबल की वैल्यू आपको इजीली मिल जाए। ठीक है, यहाँ पर मैंने एनर्जी का एक्सप्रेशन लिख दिया है। ओके, एनर्जी कंजर्वेशन यहाँ पर। अभी यहाँ पर लेट से मैं बोलूंगा v1 की वैल्यू कितनी होगी, या फिर सबसे पहले तो यहाँ पर एक जो वेरिएबल है वो एक वेरिएबल को एलिमिनेट करके दूसरा वेरिएबल हम इवैल्यूएट कर देंगे। ठीक है, तो यहां से मैं v1 कितना बोल सकता हूं, मैं v1 बोल सकता हूं small m by capital M times v2। यही उठा के आपके एनर्जी के इक्वेशन में डाल दो। ओके, तो आपका mgr कितना होगा, half capital M into V one के बदले आ, ये वाला एक्सप्रेशन आएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा small m square capital M का स्क्वायर वी टू का square plus half time small m into V two का स्क्वायर, राइट। ठीक है, अभी यहां पर सबसे पहले तो एक कैंसिलेशन कर लेते हैं, कैपिटल एम कटेगा इसके स्क्वायर कट से, फिर स्मॉल एम तो हर जगह से कट रहा है, गेटिंग इट। ये जो हाफ है वो उधर जाके टू होके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू आर जी आपका कितना हो रहा है, small m sorry small m into V two का स्क्वायर है यहाँ पर, और यहाँ पर सिर्फ हाफ वी टू का स्क्वायर बाय टू, यहाँ पर कैपिटल एम भी है, तो वी टू का स्क्वायर कॉमन ले लो, यहाँ पर आपका बचेगा one plus small m by capital M, right. तो यहाँ से आपके वी टू का एक्सप्रेशन कितना आ रहा है, ये आपका हो जाएगा square root of two R G upon one plus small m by capital M. Okay, ये आपका वी टू एक्सप्रेशन आ गया, ये आपके जो छोटा पार्टिकल है स्मॉल एम का उसका velocity है। ओके, अगर आप ऑप्शन में देखोगे, ओके, अगर आप ऑप्शन में देखोगे तो ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है। ओके, ऑल्सो अभी ये वाला ऑप्शन भी मुझे देखना है, राइट, उसके लिए मुझे बड़े वाले का velocity निकालना पड़ेगा। तो आपका v2 कितना हो जाएगा, आपका v2 हो जाएगा small m by capital M times sorry v1 हो जाएगा small m by capital M times v2। तो इसी को small m by capital M से मल्टीप्लाई करना, तो आपका v1 हो जाएगा small m by capital M this particular quantity one plus capital M by small m. Okay, v1 का एक्सप्रेशन लेकिन अलग है, यहां पर अलग आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल तो ये वाला भी ऑप्शन आपका रॉन्ग हो जाएगा। तो यहां पर आपका ऑप्शन बी और आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। ठीक है, मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन था, तो यहां पर आपके मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट है। ठीक है, जो कि यहां पर बी और आपका डी। ओके, आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो, आई होप आपको सोल्यूशन समझ में आया हो। ठीक है, अगर ऐसी किसी और क्वेश्चन का अगर आपको सोल्यूशन चाहिए होगा तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना। Till then bye bye, see ya, thank you for watching.